नमस्कार आप देख रहे हैं गौलिर इंपक्ट और मैं हूं मिताली गौलिर में नगरी निकाय चुनाओ संपन होती ही अब बेसबरी से इंतिजार हो रहा है 17 जुलाई को आने वाले महापौर और पाशट के परणाम का लेकिन इस चुनावी माहौल के दोरान अकसर एक बात बार-बार सुनने में आई है और वो है 57 साल तो आखिर क्या है ये 57 साल के पीछे का राज बताते हैं दरसल अगर हम पुराने रिकॉर्ड को उठा कर देखें तो इन 57 सालों में जादतर बीजेपी के ही महापौर जनता के द्वारा चुने गए हैं आजादी के बाद जब परिशट का गठन हुआ तब सन 1956 से सन 2019 तक ग्वालियर में अब तक 17 महापौर रह चुके तो कौन थे ये 17 महापौर, क्या थे उनके नाम और कितना रहा उनका महापौर कारेकाल ये आज हम इस वीडियो में जानेंगे आजादी के बाद जब परिशट का गठन हुआ तब ग्वालियर के प्रथम महापौर बने विश्नु मादभागवत पेशे से एक एडवोकेट थे और इनका महापौर कारेकाल 14 नाउंबर सन 1956 से 30 जन्वरी सन 1957 तक रहा इसके बाद दूसरे महापौर आए सयद हामिदली शाह जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1958 से 3 अप्रेल 1969 तक रहा इसके बाद महापौर आए स्वर्गेश्री राजा पंचम सिंग पहाड़गड जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1969 से 3 अप्रेल 1960 तक रहा इसके बाद महापौर आय स्वर्गीश्री नारायन कृष्णराओ शेजवलकर जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1960 से 26 दिसंबर 1960 तक रहा इसके बाद महापौर बने स्वर्गीश्री मेजर करतार सिंग जिनका महापौर कारेकाल 5 जन्वरी 1961 से 3 अप्रेल 1961 तक रहा इसके बाद महापौर बने डॉक्टर रगुनात राओ पाप्रीकर जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1961 से 3 अप्रेल 1962 तक रहा इसके बाद महापौर बने श्री चिमन भाई मूदी जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1962 से 3 अप्रेल 1963 तक रहा इसके बाद दोबारा से स्वर्गेश्री सेयद आमेदली शाह महापौर बने और 8 अगस 1963 से 3 अप्रेल 1964 तक महापौर पत्पक कार्यत रहे इसके बाद स्वर्गेश्री मेजर करतार सिंग दोबारा महापौर बने और 4 अप्रेल 1964 से 3 अप्रेल 1965 तक महापौर पक्पक कार्यत रहे उसके बाद दुबारा महापौर बने ग्वालियर के प्रतम महापौर रहे स्वर्गी श्री विष्णु मादव भागवत जिनका महापौर कारेकाल 4 अप्रेल 1965 से 30 जनवरी 1966 तक रहा इसके बाद अगले महापौर बने यानी दुबारा महापौर बने स्वर्गी श्री नारायन कृष्णराओ शेजवलकर जिनका महापौर कारेकाल 22 मार्च 1979 से 21 मार्च 1970 तक रहा हैं इसके बाद महापौर बने स्वर्गिये पंडिश्री राम अफ्तार शर्मा, जिनका महापौर कारेकाल 22 मार्च 1971 से 21 मार्च 1972 तक रहा। इसके बाद महापौर बने डॉक्टर धर्मवीर जिनका महापौर कारेकाल 5 अगस 1984 से 4 अगस 1985 तक रहा। इसके बाद महापौर कारेकाल 1 जनवरी 2005 से 9 जनवरी 2010 तक रहा। इसके बाद ग्वालियर की दूसरी महापौर बनी श्रीमती समिक्षा गुप्ता जिनका महापौर कारेकाल 10 जनवरी 2010 से 9 जनवरी 2015 तक रहा। और इसके बाद 12 महापौर बनते हुए श्री विवेक नाराण शेजवलकर ने 10 जनवरी 2015 से 5 जून 2019 तक महापौर पत को सभाला रहा। ग्वालियर में अब तक 17 महापौर हैं जिनके बारे में आपने जाना। और चुनाओं के दौरान उन्हें पूर बहुमतना मिलने पर समर्थन के द्वारा महापौर की कुर्सी पर बैठाला गया। गोशित होने वाले महापौर के परणाम में कौन बनेंगी ग्वालियर की तीसरी महिला महापौर। और इसके लिए आपको और हमें वस्वेट करना पड़ेगा 17 जुलाई तक जिसके बाद ये बात सुनिश्यत हो पाएगी। महापौर से जुड़ा हमने एक और वीडियो बनाया है जिसमें हमने महापौर से जुड़ी अन्य जानकारी और उनके अधिकार और उनके पावर के बारे में बताया है। आप वो वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहाँ दी गई लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो इसी तरह के और इंफॉर्मेटिव कॉंटेंट के लिए जुड़ी रही है ग्वाले रिम्पैक के साथ। मैं हूँ मिताली नमस्कार।